के हमारे चीफ गेस्ट तेलंगाना स्टेट के होम मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली साहब, हैदराबाद सिटी पुलिस के additional C P crime Shikha Goyal, additional C P law and order Chauhan, additional C P crime Anil Kumar, सभी जॉइंट सीपीज, डीसीपीज, सभी पुलिस ऑफिसर्स, हमारे मेहमान ऑफिसर्स राचकोंडा पुलिस के और साइबराबाद पुलिस कमिश्नरेट के और हमारे she team के सभी अफसर्स, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आज आप लोग इतने शॉर्ट नोटिस पर she team को मजबूती के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तरफ से एक जॉइंट सपोर्ट जो हुआ है, जिसके तहत साठ नए two wheeler bikes, scooties, Activa bike सबको मिला तीनों कमिश्नरेट को, जिससे कि हमारे she teams में मोबिलिटी कहीं भी जल्दी पहुंचने में एक और इजाफा और बेहतर परफॉर्मेंस होगा। दो हज़ार चौदह से अब तक का जो सफ़र तेलंगाना स्टेट का रहा है, इस सफ़र की बुनियाद में सबसे बड़ी बात है सेफ्टी और सिक्योरिटी पूरे सोसाइटी का, और ख़ास करके सेफ्टी और सिक्योरिटी महिलाओं का। किसी भी सोसाइटी में जब सेफ्टी और सिक्योरिटी की बात होती है तो क्राइम अगेंस्ट विमेन कितना कम है, विमेन के अंदर सेफ्टी और सिक्योरिटी की अहमियत कितनी ज़्यादा है, कितना ज़्यादा उनको भरोसा है, ये सबसे आगे रखा जाता है। और चाहे वो अमेरिका का मर्सर सर्वे हो या नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का स्टैटिस्टिक्स हो, हर इंडेक्स पे Hyderabad city, Telangana state safety के मामले में अव्वल नंबर पे है। और हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब का जो मार्गदर्शन, जो उनका गाइडेंस दो हज़ार चौदह के स्पीच में था कि जो भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट स्टेट का होगा उसके फाउंडेशन में safety and security of common public, और कॉमन पब्लिक की जब बात होती है तो उसमें सबसे टॉप प्रायोरिटी विमेन सेफ्टी को दिया जाता है। आज हैदराबाद, साइबराबाद और राचकोंडा तीनों कमिश्नरेट को मिलाकर लगभग साढ़े छह लाख सी सी टी वी कैमरास हम लोग के पास हैं। इतना बड़ा large number of C C T V camera Hindustan के किसी शहर में नहीं है। और हम लोग इसके इसका रिजल्ट जो देखते हैं, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बिल्कुल लगभग खत्म हो गया है। अब जो भी क्राइम हो रहा है वो इंडिविजुअल क्राइम है। पुराने जमाने में जो क्रिमिनल घूमते थे, बड़े बड़े ग्रुप बनाकर घूमते थे क्राइम करने के लिए, वो अब बिल्कुल बिल्कुल पुरानी बात रह गई है। इसी तरीके से टेक्नोलॉजी के यूज के द्वारा रोड सेफ्टी, रोड पर भी जो एक्सीडेंट हो रहे हैं जिसके कारण पहले डेथ ज्यादा होती थी हैदराबाद शहर में, वो भी पिछले तीन सालों में लगातार कम होता जा रहा है। हर एक जान की अहमियत बहुत ज्यादा है और एक लाइफ भी अगर हम लोग सेव कर रहे हैं तो वो एक तरीके से वो नेशन बिल्डिंग कंट्री के लिए है वो। ऐसे मौके पे जब आज एक बार फिर सेकेंड वेव ऑफ कोरोना पूरे इंडिया में चल रहा है, हमारे पुलिस डिपार्टमेंट के ऊपर जिम्मेवारी पहले से और ज़्यादा हो गई है। कल और आज हम लोगों ने टेली कॉन्फ्रेंस और वीडियो कॉन्फ्रेंस में सभी पुलिस ऑफिसर से पहले अपने अपना सावधानी बरतते हुए मास्क हमेशा लगाना, हाथ हमेशा वॉश कर सोप से वॉश करना, सेफ डिस्टेंस मेंटेन करना, ये सब करते हुए पब्लिक पब्लिक का सर्विस, रोड सेफ्टी सब कुछ करना है। आज हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब के लीडरशिप में एक टेलीकॉन्फ्रेंस हुआ जिसमें सभी डिपार्टमेंट के लोगों ने कोरोना के बारे में और बेहतर से बेहतर कोऑर्डिनेशन कैसे किया जाए जिससे कि कॉमन पब्लिक को मिनिमम इनकन्वीनियंस हो, हॉस्पिटल में बेहतर से बेहतर ट्रीटमेंट हो और खुदा न खास्ते अगर किसी का डेथ हो रहा हो तो उसके बाद भी जो जो बताए हुए तरीके से बॉडी का डिस्पोजल कैसे हो, उसमें क्या क्या सावधानी बरतना चाहिए, इन सब चीज़ के बारे में डिस्कशन हुआ। ये एक क्राइसिस सिचुएशन है और इस क्राइसिस सिचुएशन में सभी डिपार्टमेंट के सभी ऑफिसर्स मिलकर पब्लिक के सर्विस में हम लोग चौबीस आवर्स रहेंगे।
इस सर्विस में हमारे हैदराबाद सिटी पुलिस के बहुत ऑफिसर्स को भी इन्फेक्शन हुआ, हम लोगों ने कुछ जानें भी गंवाई हैं, लेकिन फिर भी हमारे लिए पब्लिक सेफ्टी और सिटी का देखभाल सबसे अहमियत रहता है। हमारे सीनियर ऑफिसर्स को भी इन्फेक्शन हुआ है, बहुत लोगों को दो बार हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी हम हमारे हौसले में कभी कोई कमी नहीं आई है और हम लोग इसी तरीके से आगे भी मेहनत कर, करते रहेंगे। तो एक बार फिर पूरे हैदराबाद सिटी पुलिस के तरफ से हम हमारे अपने होम मिनिस्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूं। जब भी हम लोगों ने सर को याद किया, उन्होंने हैदराबाद सिटी पुलिस की हौसला अफजाई की और उनके जोश दिलाने से मुश्किल से मुश्किल समय में भी हम लोग बिल्कुल हार्ड वर्क और सच्चे तरीके से काम करते हैं। Thank you so much.